चलें जी, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं intercepts क्या होते हैं। intercept कोई भी एक क्वांटिटी होगी जब वो किसी चीज़ के साथ मेल खा जाती है। मैं मिसाल देता हूं आपको, ये मेरे पास एक लाइन लगी हुई है, ठीक है। अगर मैं ऊपर से ग्रीन लाइन के ऊपर रेड लाइन गुजारूं तो जहां पे ग्रीन लाइन और रेड लाइन मिल रही हैं, इस चीज़ को हम बोलते हैं intercept. यानी कि इंग्लिश के अंदर देखा जाए तो ये लाइनें एक दूसरे के साथ intercept कर रही हैं इस पॉइंट के ऊपर, ठीक है। अब अगर इस पॉइंट को मैं ब्लू पॉइंट बोलूं तो ये इसका intercept है। अगर इसी तरीके से आपके पास एक लाइन ऐसे लगी है और इसके ऊपर दूसरी लाइन इस तरीके से कट मार रही है तो ये जो पॉइंट है ये भी intercept है। तो अगर हम इसको एक्स एक्सिस बोलें और इसको वाई एक्सिस बोलें तो हम इसको कह सकते हैं ना कि ये वाला जो है ये है y intercept और ये वाला जो पॉइंट है this is called x intercept. तो हमारे पास दो किस्म के intercept होते हैं और मैं दोबारा से बता दूं कि ये दोनों intercept बहुत ज़रूरी हैं whenever you are learning linear regression या Machine Learning का बेसिक एल्गोरिथम जब आप देखने वाले हैं, ठीक है। अब आगे चलते हैं कि ये जो हमारे पास intercept होते हैं ये किस तरीके से फाइंड आउट किए जाते हैं और क्या हम कैसे शो करते हैं। मिसाल के तौर पे ये मेरे पास एक प्लेन बना है, टू डी प्लेन, ठीक है। टू डी प्लेन मेरे पास ये बना है, ये एक्स है, एक्स एक्सिस है, ये हमारे पास वाई एक्सिस है, ठीक है। और हमेशा आपके पास ये इस तरीके से टू डी प्लेन आ जाता है, राइट। अब यहाँ पे हमने एक काम करना है, वो ये है कि हम कोई भी एक वेक्टर ड्रॉ करते हैं। से फॉर एग्जांपल मेरे पास वेक्टर ड्रॉ करते करते ए इस तरीके से वेक्टर जो हैं वो मेरे पास एक लाइन छोड़ रहे हैं, ठीक है। यानी कि मेरे पास जब भी कोई वेक्टर आता है वो एक लाइन छोड़ता है। ये लाइन जो है, जब लाइन एक पूरे टू डी प्लेन में से गुजर रही होती है, ये लाइन जब एक्स एक्सिस को काटेगी, इस पॉइंट को हम बोलते हैं x intercept, और जब ये वाई एक्सिस को काटेगी इसको बोलेंगे y intercept. अगर आप गौर करें, अगर मैं यहां पे स्केलिंग करूं, अगर आप गौर की करें one two three four five six seven, one two three four five, अगर आप गौर करें तो ये भी पॉइंट फोर पे काट रही है, ये भी पॉइंट फोर पे काट रही है। लेकिन आपको पता है कि जब आप intercept को बता रहे हैं तो बेसिकली आप ये बता रहे हैं कि यहां पे x intercept के ऊपर x की वैल्यू है फोर और y की कितनी है, ज़ीरो।
यानी कि x की वैल्यू, यानी कि पहले कोऑर्डिनेट की वैल्यू आपके पास फोर है, y की ज़ीरो है। और दूसरी साइड पे अगर आप जाएं तो y की वैल्यू आपके पास फोर है, x की कितनी है, ज़ीरो। तो हमें यहाँ पे अगर ये हो गया हमारा x intercept, ये हो गया हमारा y intercept। y intercept पे ज़ीरो कॉमा फोर या मेरे पास ज़ीरो और फोर इस तरीके से हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो मिसाल के तौर पे अगर आपको किसी भी इक्वेशन का intercept फाइंड करना हो, x intercept या y intercept, तो आप क्या कर सकते हैं, उस इक्वेशन को आप इस तरीके से चेकआउट कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको एक मैं मिसाल देता हूँ, two x plus three is equal to three y. अगर मैं इस इक्वेशन को आपके सामने दिखाऊं, so now you can see कि ये मेरे पास एक इक्वेशन है, ठीक है। इस इक्वेशन को लेट मी सी कि मेरे पास यहाँ पे, अगर मेरे पास यहाँ पे मैथ वाली ऑप्शन अगर आती हो, होपफुली होगी यहाँ पे, आई I didn't use it, tools यहाँ पे नहीं है मेरे पास। लेट मी सी, मैं अपनी स्क्रीन जो है दूसरे वाली शेयर करता हूँ आपके साथ, उसके ऊपर हम देखते हैं कि किस तरीके से हमारे पास intercept बनते हैं, ठीक है। हम लाइव देखने वाले हैं और लाइव देखने के लिए ऑब्वियसली आपको जो हमारा रिसेंट एक ब्लॉग है उस पर जाना पड़ेगा और वहाँ पे जाके आपके पास यहाँ पे मैंने आपको ड्रॉ करने के लिए एक लिंक दिया हुआ है, this one math way, no, okay, not this one, Desmos, yes, Desmos के ऊपर अगर आप जाते हैं तो आप कोई भी एक इक्वेशन लिखेंगे ना तो आपके पास वो आपको एक ग्राफ बना के देगा। मैं यहाँ पे लिखता हूँ two x plus three is equal to four y, ठीक है। आप गौर करें, जैसे मैंने ये वाली चीज़ लिखी है ये मेरे पास एक प्रॉपर लाइन आ गई है। इसका मतलब ये हुआ कि जब कभी मैं x और y की कोई भी वैल्यू दूंगा ना तो वो मेरे पास कोई वेक्टर देगा, और जब उन सारे वेक्टर्स को मैं जोड़ दूंगा आपस में तो वो मेरे पास एक लाइन बन जाएगी, ठीक है। और ये लाइंस जो हैं, जब ये लाइन बनती हैं किसी भी एक इक्वेशन की, फॉर एग्जांपल मैं इसको 42y लिखता हूं तो ये लाइन देखें कितनी रोटेट हो रही है। अगर 2y लिखता हूं तो ये मेरे पास इस तरीके से आ जाएगी। अगर मैं इसको माइनस थ्री लिखता हूं तो ये मेरे पास इस तरीके से आ जाएगी। अब यहां पे अगर आप गौर करें तो आपके पास जितनी भी लीनियर इक्वेशन होती हैं उन्हें लीनियर इस वजह से बोला जाता है, व्हेनेवर यू ऐड x की वैल्यू या y की value inside their equation like this, जैसे मैंने यहाँ पे two x minus three is equal to two y लिखी है, तो वो आपको बेसिकली जितने भी पॉसिबल वैल्यूज हैं x की और y की, वो लगाने के बाद जब आप उनको यहाँ पे देखते हैं तो वो आपको एक लाइन देती हैं। और वो जो लाइन अगर x एक्सिस पे काट रही है तो उसको x intercept बोला जाता है, y पे काट रही है तो उसे y intercept बोला जाता है। और यहाँ पे x intercept भी 1.5 है और y intercept भी 1.5 है। अगर मैं इसको x minus three y is equal to two y लिखूं तो आप देख रहे हैं कि ये हमारे पास जीरो जीरो पे आ रही है intercept. रीजन क्या है, अगर आप गौर करें तो यहाँ पे वैल्यूज मैंने चेंज कर दी हैं। अगर यहाँ पे 42 लिखता हूँ नथिंग हैपन्स, ठीक है। So you need to have a series of equation या टू एक्स प्लस थ्री जिससे आपके पास एक लीनियर लाइन बनती है। इसी वजह से इनको लीनियर इक्वेशंस बोला जाता है। और linear algebra क्या करता है, इस तरह की लाइंस को स्टडी करता है। अगर मैं यहाँ पे एक और लाइन ड्रॉ करूं, फॉर एग्जांपल मैंने एक लाइन ऊपर लिख दी थ्री एक्स, अब मैं कहता हूँ two x plus three is equal to five y. अगर मैं ये लिखता हूँ ये ब्लू वाली आ गई। अगर मैं एक और लाइन ड्रॉ करता हूँ three x plus two minus six is equal to one y, ठीक है, तो मेरे पास ग्रीन वाली आ गई। अगर आप यहां पे गौर करें जहां पे ये सारी की सारी लाइंस बन रही हैं, जस्ट अ मिनट, ये मैंने आपको कैलकुलेटर जो है वो भी दे दिया लिंक के अंदर, डेस्मोस इसका नाम है, डेस्मोस डॉट कॉम पे जाएंगे तो आप इस तरीके से लाइंस ड्रॉ कर सकते हैं। अब जहां पे ये लाइंस बन रही हैं ना, ये बेसिकली हमें बता रही हैं कि आपकी वो वाली लाइन जो स्पेसिफिक है वो तीन चार जगहों पे intercept कर रही है। अगर तो वो कोऑर्डिनेट प्लेन के साथ सिर्फ intercept कर रही है like this, then you can say कि ये इसका जो है y intercept है, ये x intercept है। तो x intercept और y intercept को फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करते हैं, आप इस इक्वेशन को याद रखें three x plus three is equal to two y, और हमने x intercept और y intercept इसका फाइंड आउट करना है, ठीक है। Three x plus three is equal to two y. मैं दोबारा से अपनी नोटबुक पे अब जाता हूँ, three x plus three is equal to two y हमारी इक्वेशन है, three x plus three is equal to two y हमारी इक्वेशन है, three x plus three is equal to two y, ये हमारी इक्वेशन है। हमने क्या करना है, x intercept भी फाइंड आउट करना है और y intercept भी, ठीक है। Y intercept और x intercept हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, उसके लिए ज़रूरी है कि आपको पता हो कि जब x intercept है तब आपके पास x की वैल्यू कुछ है लेकिन y आपका ज़ीरो है, ठीक है। जब y intercept है, y की वैल्यू कुछ है लेकिन x आपका ज़ीरो है, तो हम पहले x intercept find out करते हैं। इसका मतलब है कि इस इक्वेशन के अंदर हमने क्या करना है, हमने y को ज़ीरो कर देना, यानी कि three x plus three is equal to two into zero. तो ये मेरे पास क्या हो जाएगी, three x plus three is equal to two zero jar zero, सीधी सी बात है। अब क्या करते हैं, थ्री को दूसरी साइड पे ले जाते हैं, three x is equal to minus three, ठीक है, प्लस थ्री था तो उधर जाके माइनस थ्री हो गया ऐसे। अब divided by three, divided by three, ये कट गया, x is equal to three one jar three minus one. तो अगर आप गौर करें हमारे पास जो x intercept है वो माइनस वन है। Let's look into it, गौर करें जी, x intercept क्या है, माइनस वन, ठीक है। यहां पे आपको समझ आ गई माइनस वन x intercept है हमारे पास। अब चलते हैं वापस हमारे पास जो y intercept है उसे फाइंड आउट करने के लिए, यानी कि आप मैथमेटिकली देख सकते हैं कि intercept कैसे फाइंड आउट करने हैं। इक्वेशन मैं दोबारा से लिखता हूँ, अगर थोड़ा सा मैं बर्गर बनूँ तो इक्वेशन, इक्वेशन मैं दोबारा से लिखता हूँ, तो यहाँ पे three x plus three is equal to two y, हमने x को ज़ीरो कर दिया क्योंकि y intercept find out कर रहे हैं, is equal to two y. तो अगर आप गौर करें zero plus three is equal to two y, और यहाँ पे अगर आप गौर करें तो किस तरीके से हमारे पास होगा, हाँ जी, two by two, three by two, तो ये कट गया, y is equal to three by two which is equal to one point five. तो ये मेरे पास y is equal to should be one point five. Let's see कि ये हमारे पास इतना ही है कि नहीं, and here you go one point five, ठीक है। तो y intercept zero and one point five है। ये एक अंडरस्टूड सी बात है कि x ने वहां पे ज़ीरो होना है। तो जनाबे वाला आप इस तरीके से x intercept और y intercept को फाइंड आउट कर सकते हैं। जो intercept है ना, ये बेसिकली बहुत ज़रूरी होता है आपको समझने के लिए। अब आप लोग परेशान होंगे कि ठीक है intercept तो समझ आ गया, ये लाइन कैसे बन रही है, ये सारी की सारी लाइन कैसे बन रही है, ठीक है। अब इस लाइन को हम बना के देखने वाले हैं कि ये लाइन कैसे बनती है, फिर हम वेक्टर स्पेसेस की तरफ मूव करेंगे। इस लाइन को बनाने के लिए हम क्या करने वाले हैं, मैं डायरेक्टली नोटबुक आपके पास करता हूं। अब यहां पे three x plus three is equal to two y हमने करना है, ठीक है। हमारे पास इक्वेशन है जी three x plus three is equal to two y. हम क्या करते हैं, अब हमने रैंडम कोई वैल्यूज देनी है, मतलब हम ऐसे करते हैं minus three minus two minus one zero और इसी तरीके से वन टू थ्री, ये हमारे पास वैल्यू हम x को भी देते हैं और y को भी देते हैं। फिर हम चेक करते हैं कि हमारे पास कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं वो आ रही हैं। क्या ख्याल है? अगर आप इस इक्वेशन को रिजॉल्व करते हैं ना, और ये इस साइड पे आप जो मर्जी वैल्यू देते जाएं और इस साइड पे भी जो मर्जी देते जाएं x और y को, एट दी एंड आपके पास जो लाइन बनेगी वो लाइन एग्जैक्टली ये वाली बनेगी, ठीक है। लेकिन उस लाइन को बनाने के लिए अब जब आप ये x और y की वैल्यूज़ को इस इक्वेशन में फिट करेंगे, से फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं करता हूँ तीन माइनस तीन, ये आ जाता है प्लस तीन is equal to two Y, ठीक है। अब यहाँ पे मैं करता हूँ minus nine plus three is equal to two Y, यहाँ पे करता हूँ जी माइनस नौ जमा तीन, ये माइनस छः हो गए डिवाइडेड बाई टू, ये आ जाता है y is equal to minus three. ये जो माइनस थ्री है ये मेरे पास होगी जब मेरे पास x भी माइनस थ्री होगी। समझ रहे हैं बात को? तो वहां से आपने नीचे को आना है and then you can find out a way कि किस तरीके से आपके पास y और x की वैल्यूज जो हैं वो चेंज हो रही हैं, राइट। तो अगर आप x की वैल्यू रखेंगे तो y की वैल्यू आपके पास आती जाएगी, आपने x और y की वो लिखते जाना है वैल्यूज, और वो वैल्यूज की बेस पे जब आप एट दी एंड एक प्लेन के ऊपर सारे वेक्टर्स को ड्रॉ करेंगे ना, तो वो कुछ इस तरीके से बनेंगे, ठीक है। अब ये क्यों ऐसे बन रहे हैं, उसकी रीजन क्या है? जब आप डिफरेंट किस्म की वैल्यूज को, वेक्टर्स को इस तरीके से ड्रॉ करते जाएंगे, वो सारे के सारे वेक्टर एक ही वेक्टर के स्केल्ड फॉर्म में होंगे, ठीक है। यानी कि ये एक ही वेक्टर की स्केल्ड फॉर्म में होंगे। और ये जो इक्वेशन आपके पास आ रही है विच इज दिस वन, ये बेसिकली आपको बता रही है कि जब x को तीन दफ़ा बड़ा किया जाए, ठीक है, और उसमें तीन जमा किए जाएं, फिर उसको बराबर है वो दो दफ़ा y के, ठीक है। यानी कि तीन एक्स में जमा तीन किए जाएं वो दो y के बराबर है। समझ लगी बात की? तो इसी चीज़ को अगर देखा जाए तो ये ट्रू होगा जितने भी आपके पास x की वैल्यू है और जितनी भी y की वैल्यू है। और अगर आप गौर करें, आपकी ये लाइन जो शो कर रही है ये वेक्टर्स का मजमुआ है on all the possible values of x and y. तो अगर आप ये एरो हेड जो है वो इन्हें रिमूव कर दें और यहाँ पे पॉइंट्स शो करना स्टार्ट कर दें, which we do whenever we are writing the vectors in a two D space, जब आप इनको मिलाते हैं तो बेसिकली वो आपके पास लाइन बन रही है। यही कुछ तो हो रहा है इसके अंदर अगर आप गौर करें। अब अब आपके पास क्या हो रहा है, ये लाइन बन रही है। आप गौर करेंगे कि वहीं पे पॉइंट आ रहे हैं जहां पे आपका intercept आ रहा है, अदरवाइज पॉइंट नहीं आ रहे। और यूजुअली ये पॉइंट्स ही हैं, लेकिन इतने ज़्यादा पॉइंट्स हैं कि ये लाइन बन गई है, राइट। तो आप यहाँ पे थोड़ी सी भी चेंज करेंगे आपके पास डिफरेंट किस्म की वैल्यूज आने लग जाएंगी। और ये जो वैल्यूज़ हैं ये आपको एक गिवन एक्स पे एक वाई की वैल्यू देती हैं। मिसाल के तौर पे अगर आपके पास ऐसी लाइन बन जाए, इसका मतलब है कि आप Machine Learning के अंदर कुछ भी प्रेडिक्ट कर सकते हैं। नहीं समझ आई? चलो अभी आपको समझा देता हूँ। ये रही जनाब आपका लाइन जो मैंने वहां पे ड्रॉ की है इसी इक्वेशन की, ठीक है, ये लाइन आ गई। अब मैं कहता हूं कि यार ये लाइन तो मेरे पास है, ये लाइन क्या शो करती है? ये लाइन एक मॉडल शो करती है एज ए डेटा साइंटिस्ट। उस मॉडल को हम लीनियर मॉडल बोलते हैं क्योंकि ये लीनियर यानी कि स्ट्रेट लाइन है। ठीक हो गया, पहली बात तो ये। अब ये मॉडल क्या है? मॉडल हमेशा एक इक्वेशन होता है। इक्वेशन क्या है? Three x plus three is equal to two y. ठीक है, हमने क्या करना होता है, एक्स और वाई को फाइंड आउट करना होता है। अब आप कहते हैं एक्स जो है जी मेरे पास जो पॉकेट मनी है वो है x is equal to my pocket money और y is equal to my खर्चा। अब आपको समझ आएगी खर्चा, ठीक है, x is equal to pocket money, यानी कि आप कहते हैं कि इस लाइन के मुताबिक ये लाइन आई है मेरे पास मेरे पिछले दो सालों की खर्चा और पॉकेट मनी के डेटा पे ये लाइन आई है। अब इस लाइन के मुताबिक मुझे बताओ अगर मुझे खर्चा पाँच सौ मिलता है तो मेरे पास, सॉरी, अगर मुझे पॉकेट मनी पाँच सौ मिलती है तो मेरा खर्चा कितना होगा। तो अगर आप यहाँ पे इस तरीके से इसको ड्रॉ कर लें, यू कैन एक्चुअली से कि पॉकेट मनी की बेस पे अगला खर्चा कितना है। मिसाल के तौर पे चार पाँच, एक्स की वैल्यू यानी कि पॉकेट मनी की वैल्यू अगर पाँच है यानी कि पाँच सौ है तो मेरा खर्चा कितना होगा। अब अगर आप गौर करें तो ये खर्चा यहां पे ऊपर जा रहा है, जहां पे ये लाइन के साथ intercept बनाएगा ना, दिस वन, ये जहां पे बनाएगा आपने उधर से ही लेफ्ट साइड पे मूव कर जाना है, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। और ये वैल्यू आपका खर्चा होगा। से फॉर एग्जांपल पाँच सौ पॉकेट मनी मिली है तो आपका खर्चा मे बी बीस हजार हो। I am just saying according to this line. तो ये Machine Learning होती है कि आप एक इक्वेशन या मॉडल बना लें और उसकी बेस पे आपको एक वैल्यू पता है, जैसे उस लाइन के साथ या उस मॉडल के साथ टकराएं दूसरी वैल्यू आपको पता चल जाए, यानी कि वाई। वाई क्या था आपका? वाई आपका खर्चा है जो आप खर्च कर रहे हैं। पीएम यानी कि पॉकेट मनी आपकी कितनी है। सो इस तरीके से आप मॉडल्स बनाते हैं और डिफरेंट किस्म की प्रेडिक्शंस करते हैं बेस्ड ऑन द लाइंस। और जब भी आपके पास कोई लीनियर इक्वेशन आए something like this, this means कि आपके जो डेटा की बेस पे आपने सारे के सारे डेटा को एक मॉडल के अंदर स्टोर कर लिया है। इसीलिए कहते हैं मैथमेटिक्स नेचर की जुबान है। अगर आप फिनोमिना को, कोई भी नेचर का फिनोमिना है, फिनोमिना का मतलब होता है कोई भी अमल जो नेचर के अंदर चल रहा है, उसको मैथ की इक्वेशन में ढाल लें, इसी को हम मॉडलिंग बोलते हैं। और वो बेसिकली पिछले डेटा की बेस पे अगर लर्न करके आप ये वाली इक्वेशन बनाएं, इसको Machine Learning बोल देते हैं।
अब ये डेटा तीन से चार साल का भी हो सकता है, पाँच का भी, छः का भी, सात आठ साल का भी, ठीक है। आप उसकी बेस पे इक्वेशन बनाएं, लो जनाब अगला जो मर्जी प्रिडिक्ट करते जाओ। क्यों? क्योंकि ये वाली एक इक्वेशन आपको लीनियर मॉडल दे रही है if you talk about linear regression, और वो लाइन आपको प्रिडिक्शन देगी। This is the whole gist about machine learning and linear algebra. अगर अभी भी आपको लगता है कि जनाब मेरे बस का रोग नहीं है linear algebra पढ़ना, मैं अब क्या कर सकता हूँ? यहाँ पे एक last but not the least example आपको दे दूं कि जितने भी वेक्टर्स आपके पास आते हैं ना, आप उसको एक टाइम ऐसा आता है कि अगर मेरे पास यहाँ पे छब्बीस सौ वेक्टर्स हैं तो यार मैं वेक्टर्स तो नहीं बना सकता। इस वजह से जहाँ जहाँ पे वेक्टर की टिप ख़त्म होती है उनको हम पॉइंट्स के साथ साथ शो कर देते हैं और पूरा वेक्टर रिमूव कर देते हैं, ठीक है। यानी कि कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स के साथ हम सिर्फ पॉइंट्स को लगा देंगे, something like this. We will not write anything else. सी है, इसके कोऑर्डिनेट लिखने लिख दें, वरना एक्स एक्सिस वाई एक्सिस पता है। इसी को तो हम स्कैटर प्लॉट बोलते हैं मॉडर्न जुबान के अंदर। तो scatter plot is actually showing you some points based on x and y axis, ठीक है, समझ आ गई बात की। और वो वेक्टर्स ही हैं। वेक्टर्स क्या हैं? जब आपके पास दो चीज़ें शो हो रही हों। अगर तीन हो तो वो थ्री डायमेंशनल स्पेस में होगा, but we are learning on two dimensional space. अब अगर आप गौर करें, अब आपको समझ आ गया होगा कि ये लाइन क्यों मैटर करती है, ठीक है। अब यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको समझा देता हूँ कि अगर आपके पास कोई भी एक वेक्टर है, यानी कि मेरे पास एक वेक्टर है जिसका नाम है x is equal to y, आप गौर करें ये ज़ीरो पे intercept करेगा। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि अगर यूनिट वेक्टर हम देखें यहाँ पे टू बाई टू का हो, वन बाई वन का हो, कोई भी वेक्टर जहाँ पे दोनों क्वांटिटीज तकरीबन सेम हो, वो बेसिकली ऐसे सेंटर से ही क्रॉस करेगा। X अगर y के बराबर है, यानी कि वन वन हो दोनों, टू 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 हो, थ्री थ्री हो, फोर फोर हो, फाइव फाइव हो, सिक्स सिक्स हो, सेवन सेवन हो, तो इस तरीके से जो आपके पास एक लाइन बनेगी ये बेसिकली आपके पास कोई भी intercept नहीं देगी अदर देन ज़ीरो। तो x और y अगर बराबर है ना, मतलब ये है कि मैंने पाँच सौ खर्चा लिया, पॉकेट मनी ली और पाँच सौ ही खर्च दिया, कोई नहीं बचा मेरे पास, मॉडल करने की ज़रूरत ही नहीं है। महीने में पाँच सौ लिया, पाँच सौ खर्च दिया, मॉडल तब ज़रूरत पड़ेगी when there is something different, ठीक है। अब आपको समझ आ गई होगी lines are very much important, very important. Two लिखूंगा तो ऐसे चेंज कर जाएगी, यहाँ पे थ्री लिखूंगा तो ये चेंज होती जाएगी, and then you can have an idea if you add some values inside. So Desmos जो है ये आपको कैलकुलेट करके देता है डिफरेंट किस्म की वैल्यूज़ को। यहाँ पे आपको पता चल गया स्केलर क्वांटिटीज़ क्या होती हैं और बाकी चीज़ें क्या होती हैं, ठीक है। अच्छा, अब आपको फर्दर जो कंसेप्ट समझाना है मैंने वो है लीनियर कॉम्बिनेशंस का, उसकी तरफ मूव करते हैं।